नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि अर्सोकोल टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, अर्सोकोल टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और अर्सोकोल टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिसकस करेंगे कि अर्सोकोल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, अर्सो कोल टैबलेट का उप्योग गॉल ब्लैडडर की पत्री यानि पित की थैली में पत्री होने पर और लिवर की बीमारियों के इलाज में किया जाता है अर्सो कोल टाबलेट गॉल ब्लाडडर में पत्री बनने से रोकती है और कॉलेस्ट्रॉल से बनी गॉल ब्लाडडर की पत्री को खत्म करने में मदद करती है अर्सो कोल टाबलेट केवल कॉलेस्ट्रॉल से बनी गॉल ब्लाडर की पत्री को खत्म करती है अगर किसी व्यक्ती की गॉल ब्लाड़र की पत्री बिलिरुबिन से बनी है तो अर्सोकोल टैबलेट बिलिरुबिन से बनी गॉल बलाड़र की पत्री को खत्म नहीं करती है। को खत्म करने के लिए अर्सोकोल टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं इसके अलावा लिवर की बीमारिया जैसे प्राइमरी बिलियरी सिर्होसिस होने पर भी डॉक्तर अर्सोकोल टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं अर्सोकोल टैबलेट लिवर में मौझूद विशेले पदार्थों को बाहर निकालती है और लिवर की कारेप्रणाली को अच्छा बनाती है अर्सोकोल एक ब्रैंड नेम है अर्सोकोल टैबलेट के अंदर सौल्ट कमपोजिशन अर्सोडियोक्सिकॉलिक एसिड होता है अर्सो कोल टाबलेट 150 mg, 300 mg, 450 mg वचे 100 mg की स्ट्रेंट में अविलेबल है साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में अर्सो कोल टाबलेट की वज़ा से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में अर्सो कोल टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं। अर्सो कोल टैबलेट की वजह से हो सकते हैं। और प्राइमरी बिलियरी सिर्होसिस होने पर डॉक्तर अर्सो कोल टैबलेट को शरीर के वजन के हिसाब से 10 mg से लेकर 15 mg पर किलोग्राम पर डे के हिसाब से डोज को 2 से लेकर 4 समान भागों में डिवाइड करके लेने की सला देते हैं। गौल ब्लैडर की पत्थरी को खत्म करने के लिए डॉक्तर अर्सो कोल टैबलेट को लंबे समय तक लेने की सला दे सकते हैं। और आपको लगातार 2 साल तक भी अर्सो कोल टैबलेट को लेना पड़ सकता है। अर्सो कोल टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको अर्सो कोल टैबलेट को लेने से पहले डोक्तर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की अर्सो कोल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। पेट में अलसर होने पर, गौल ब्लैडर में इंफ्लेमेशन यानि गौल ब्लैडर में सूजन होने पर अर्सो कोल टैबलेट को लेना recommended नहीं होता है। इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सला के बिना अर्सोकोल टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। अर्सोकोल टैबलेट की वज़े से दस्त होना एक सामान्य साइड इफेक्ट है। अगर किसी व्यक्ति को अर्सोकोल टैबलेट को लेने के बाद दस्त होने की समस्या होती है तो आपका डॉक्तर अर्सोकोल टैबलेट की डोज को कम करने के बाद भी दस्त की समस्या बनी रहती है तो आपका डॉक्तर अर्सोकोल टैबलेट को बंद भी कर सकता है प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए अर्सोकोल टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को अर्सोकोल टैबलेट को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए अगर किसी व्यक्ति को अर्सोकोल टैबलेट या इसके किसी भी इंग्रिडेंट से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को अर्सोकोल टैबलेट का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को भी बताना चाहिए वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका अर्सोकोल टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं